हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Bihar Police Constable एग्जाम 2024 के 25 व 28 अगस्त के शिफ्टों में पूछे जा सकने वाले most important GK GS miscellaneous current affairs व Bihar special के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में GK GS miscellaneous current affairs व Bihar special के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उन सभी टॉपिक्स को कवर करके एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि Bihar Police Constable एग्जाम 2024 में आप लोग GK GS miscellaneous current affairs में Bihar special के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा आपका मिससेलेनियस यानी विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस व करंट अफेयर्स, इन सभी टॉपिक्स का अच्छा खासा वेटेज है। 75 क्वेश्चंस आपके इन सभी टॉपिक्स से पूछे जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन को हम लोग स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर्स के टॉपिक से। क्वेश्चन है हमारा, इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा क्रिस्टीना पिस्कोवा ने, जो कि चेक गणराज्य से आती हैं। ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ पे आपके हर टॉपिक्स को कवर करने का प्रयास किया गया है। यह हमारा दोस्तों मैराथन वीडियो होने वाला है। सबसे पहले हम लोग दोस्तों नेशनल एवं इंटरनेशनल लेवल के करंट को सॉल्व करेंगे। इसके बाद में दोस्तों आपके हर टॉपिक्स को इसी वीडियो में कवर किया जाएगा, तो कॉन्सेंट्रेट होकर आप लोग सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन था हमारा, इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा क्रिस्टीना पिस्कोवा ने, जो कि चेक गणराज्य से आती हैं। अब चूंकि दोस्तों पहला क्वेश्चन हमारा करंट से आया हुआ है, तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे क्वेश्चन सेलेक्ट रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, जून 2024 में लगातार दूसरी बार लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर होगा ओम बिरला को। हर क्वेश्चन दोस्तों आपके हर टॉपिक से यहाँ पे सुपर लगाए गए हैं, आप लोग सभी प्रश्नों को पूरी तरह से रिवाइज जरूर करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, जून 2024 में किसे भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो एन एस राजा सुब्रह्मण्य को किया गया है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन है आपका, हाल ही में तेलंगाना स्थापना दिवस यानी कि तेलंगाना फाउंडेशन डे 2024 कब मनाया गया है? तो 2 जून को मनाया गया। बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चन है दोस्तों ये। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है आपका, जून 2024 में किसे तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो पीवी सिंधु को किया गया। किन्हें? पीवी सिंधु को। आगे बढ़िएगा, भारत के लोकसभा चुनाव 2024 में कितने करोड़ लोगों ने मतदान देकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो 64.2 करोड़ लोगों ने इसमें मतदान किया है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, वर्ष 2024 में हैदराबाद को पूर्णतः किस राज्य की राजधानी बनाया गया? तो तेलंगाना। किस राज्य की? तेलंगाना। अभी आगे दोस्तों हम लोग बिहार करंट को भी पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे, जनरल साइंस को कवर करेंगे, जीके के हर टॉपिक्स को कवर करेंगे। अगला है, जून 2024 में किस देश ने अपनी पहली अंतरिक्ष एजेंसी यानी कासा की स्थापना की है? तो दक्षिण कोरिया के द्वारा की गई है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी का नया कार्यवाहक अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा विजया भारती सयानी को। नेक्स्ट, अठारहवीं लोकसभा चुनाव 2024 में किस राजनीतिक पार्टी ने सबसे ज्यादा सीटें जीती हैं? तो भारतीय जनता पार्टी ने। नेक्स्ट, विश्व पर्यावरण दिवस यानी कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 2024 कब मनाया गया है? करेक्ट आंसर होगा 5 जून को। अगला है, किसे दीनदयाल बंदरगाह प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो सुशील कुमार सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जून 2024 में किसने एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब फिर से हासिल कर लिया है? तो गौतम अडानी ने। किसने? गौतम अडानी ने। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार 2024 से किससे सम्मानित किया गया? कृष्ण प्रकाश को। हर क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए सुपर हो सकते हैं, पूरी तरह से आप लोग रिवाइज जरूर करेंगे। नेक्स्ट, विश्व दुग्ध दिवस यानी कि वर्ल्ड मिल्क डे 2024 कब मनाया गया है? 1 जून को। नेक्स्ट, वर्ष 2024 में रिलायंस इंडस्ट्रीज द्वारा भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क का निर्माण दोस्तों पार्क का निर्माण कहाँ शुरू किया गया है? तो चेन्नई तमिलनाडु में किया गया है। नेक्स्ट, विश्व तंबाकू निषेध 2024 कब मनाया गया है? तो 31 मई को। वह जून 2024 में किसे राज्यसभा में सदन का नया नेता नियुक्त किया गया है? तो जेपी नड्डा को किया गया है। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस 2024 हाल ही में कब मनाया गया? तो 25 जून को। पूरी तरह से दोस्तों हर टॉपिक्स को आप लोग प्रिपेयर रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या है, फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो कार्लोस अल्कारेज ने। नेक्स्ट, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी कि वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे 2024 कब मनाया गया है? 7 जून को। अगला, जून 2024 में एप्पल को पछाड़कर दुनिया की दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बन गई है? तो वो एनवीडा है। नेक्स्ट, विश्व महासागर दिवस यानी कि वर्ल्ड ओशियंस डे 2024 कब मनाया गया है? तो 8 जून को मनाया गया। हर क्वेश्चन से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। पहले हम लोग दोस्तों नेशनल एवं इंटरनेशनल लेवल के करंट को कवर करें, इसके बाद में इसी वीडियोस में हम लोग अपने अन्य सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे। ये हमारा दोस्तों मैराथन वीडियो होने वाला है। नेक्स्ट, टी ट्वेंटी मैच में 500 छक्का लगाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो रोहित शर्मा है। नेक्स्ट, इंडियन प्रीमियर लीग 2024 यानी कि आईपीएल 2024 का खिताब किसने जीता है? तो कोलकाता नाइट राइडर्स यानी केकेआर ने जीता है। नेक्स्ट, नॉर्वे शतरंज टूर्नामेंट 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो आर वैशाली ने। नेक्स्ट, कर्मचारी चयन आयोग एसएससी आप लोग जानते हैं कि अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राकेश रंजन को। और भारत फ्रांस संयुक्त सैन्य अभ्यास नाम क्या है? शक्ति 24 का सातवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो उमरोई मेघालय में। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। नेक्स्ट, वर्ष 2024 में किसे लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो रणदीप हुड्डा दोस्तों, अमिताभ बच्चन, दो लोगों को किया गया है। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। वह वर्ष 2024 में आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो दो लोगों को, उसैन बोल्ट और युवराज सिंह को। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका करंट से क्या लगा है दोस्तों, देखेंगे। क्वेश्चन रखा गया है, प्रबोवो सुबियांतो को किस देश का नया राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है? तो इंडोनेशिया का। नेक्स्ट, विश्व विरासत दिवस यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज डे 2024 कब मनाया गया? 18 अप्रैल को। अगला है, इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल 2024 में ऑरेंज कैप का खिताब किसने जीता है? तो विराट कोहली ने। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन यानी आईएसए का निन्यानवा सदस्य देश कौन सा बन गया है? तो स्पेन है। और 2024 में अट्ठानवे ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? गुलजार जगत गुरु भट्टाचार्य को। नेक्स्ट, राम भद्राचार्य को। अगला है, भारतीय वायुसेना ने वायु शक्ति 24 नाम नहीं भूलेंगे अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? तो राजस्थान में। और विश्व क्षय रोग दिवस 2024 हाल ही में कब मनाया गया? 24 मार्च को। हर क्वेश्चन के आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। करंट के थोड़े क्वेश्चन और हैं, पुनः हम लोग अगले टॉपिक को कवर करेंगे। अगला क्वेश्चन आपका है, हिंद महासागर में भारतीय नौसेना के द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम क्या है दोस्तों? तो ऑपरेशन संकल्प है। नेक्स्ट, इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? तो क्रिस्टीना पिस्कोवा ने, जो कि चेक गणराज्य से आती हैं। वहाँ किस देश में विश्व की पहली हवाई टैक्सी सेवा शुरू किया गया है दोस्तों? तो ये दुबई संयुक्त अरब अमीरात में किया गया है। नेक्स्ट, किस राज्य में छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला का आयोजन किया गया? तो हैदराबाद तेलंगाना में। अगला है, हिंदी पत्रकारिता दिवस 2024 हाल ही में कब मनाया गया? 30 मई को। वहाँ अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, जून 2024 में अठारहवीं लोकसभा में विपक्ष के नेता यानी कि लीडर ऑफ ओपोजिशन कौन बने हैं? तो राहुल गांधी। नेक्स्ट, अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो 11 पदक जीते हैं। कितने? 11 पदक जीते हैं। आगे बढ़िएगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या लगा है करंट से दोस्तों? एक पेड़ माँ के नाम अभियान, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। एक पेड़ माँ के नाम अभियान की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। नेक्स्ट, जून 2024 में महासागर स्थिति रिपोर्ट 2024 को किसके द्वारा जारी किया गया? तो यूनेस्को। इसका फुल फॉर्म भी ध्यान रखिएगा, पूछ लिया जाता है। यूएनएससीओ यानी कि United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन इसका पूरा नाम है, जिसका मुख्यालय दोस्तों फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। अगला क्वेश्चन आपका है, लोकसभा चुनाव 2024 में सबसे अधिक वोटों के अंतर से जीतने वाले सांसद कौन बने हैं? तो शंकर लालवानी है। नेक्स्ट, जून 2024 में प्रसिद्ध अंबुबाची मेला किस राज्य में प्रारंभ हुआ दोस्तों? तो असम में। ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग अगले क्वेश्चंस को कवर करेंगे। ध्यान देंगे, तीन पीडीएफ लगा हुआ है, बात कर लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले एसएससी एमटीएस के बारे में बात करेंगे। इसका नया वर्जन पूरी तरह से रेडी किया गया, हंड्रेड रुपीज पेड फीस है, एग्जाम डेट भी आपका लग चुका है, जानते हैं। पाठ्यक्रम को पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है। यूपी पुलिस कांस्टेबल का पीडीएफ भी हमारे द्वारा दिया जा रहा है, हंड्रेड रुपीज की भी पेड फीस है। और रेलवे एग्जाम्स कई वैकेंसी आपके लगी है, आरपीएफ एसआई सारी चीजें लगी हैं दोस्तों, ध्यान रखेंगे। पीडीएफ रेडी कर दिया गया है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने, जहां पर दोस्तों आप जोड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। इसी नंबर पर दोस्तों पीडीएफ के लिए आप लोगों को पेमेंट भी करने होते हैं और इसी नंबर पर दोस्तों पीडीएफ दिया जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या दोस्तों, क्वेश्चन रखा गया है, वर्ष 2024 में लोकपाल के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? प्रदीप कुमार त्रिपाठी को। दोस्तों हमारे द्वारा Bihar Police Constable का भी नया वर्जन रेडी किया गया था पीडीएफ पीडीएफ जो कि अभ्यर्थियों को दिया गया, काफी हेल्पफुल था दोस्तों। अब आप लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों, बिहार दरोगा की आपकी वैकेंसी आ रही है, जो अच्छे कंटेंट चाहते हैं दोस्तों, अच्छी तरह से फाइट करना चाहते हैं, वो हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करें। अगला क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 2024 हाल ही में कब मनाया गया? 22 मार्च को। नेक्स्ट, आगरा मेट्रो के जामा मस्जिद स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? मनकामेश्वर मंदिर में दोस्तों मेट्रो स्टेशन। नेक्स्ट, वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत का क्या स्थान रहा? तो बयालीसवां। और भारत और किस देश के बीच संयुक्त अभ्यास नाम क्या है? धर्म गार्जियन का आयोजन किया गया है, तो जापान में किया गया है। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है किस देश में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन किया गया? तो श्रीलंका में। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। थोड़े क्वेश्चन और हैं, पुनः हम लोग अगला टॉपिक देखेंगे। क्वेश्चन क्या है, विश्व वन्य जीव दिवस 2024 कब मनाया गया? तीन मार्च को। नेक्स्ट, वर्ष 2024 में किस राज्य में चापचारकुट त्यौहार मनाया गया? तो मिजोरम में। अगला, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? तो सुमन कुमारी है। अगला, संसद सुरक्षा का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? अनुराग अग्रवाल को। वह पांच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? उत्तर प्रदेश है। पाकिस्तान के चौबीसवें प्रधानमंत्री कौन बने? शहबाज शरीफ हैं। और थॉमस सुलियो किस देश के नए राष्ट्रपति बने? तो हंगरी के। सारे क्वेश्चन से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे दोस्तों। लास्ट सिक्स मंथ के दोस्तों करंट को हम लोग एक साथ पूरी तरह से कवर कर रहे हैं। आगे बढ़ेगा, क्वेश्चन है आपका, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? डॉक्टर प्रदीप महाजन को। नेक्स्ट, किस राज्य में ताडोबा महोत्सव 2024 मनाया गया? महाराष्ट्र में। आगे बढ़िएगा, थोड़े से क्वेश्चन यहाँ पे और लगे हैं करंट से हमारे। क्या है, रोमेन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? पंकज कुमार चटर्जी को। नेक्स्ट, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी का अतिरिक्त महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? दलजीत सिंह चौधरी को। अगला, किस राज्य में गृह मंत्री अमित शाह जी ने स्वामी नारायण मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया है? तो गांधीनगर गुजरात में। और मार्च 2024 में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? जेफ बेजोस। ध्यान रखेंगे। मार्च 2024 में किस राज्य सरकार ने विधवा पुनर्विवाह महोत्सव योजना की शुरुआत की है? तो झारखंड राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। वह गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो फ्रांस है। ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे कौन से क्वेश्चन अभी लगे हैं दोस्तों हमारे करंट के देखेंगे। क्वेश्चन रखा गया है, किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया है? तो कोलकाता पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2024 कब मनाया गया? 24 अप्रैल को। अगला है, मार्च 2024 में संगीत कला निधि पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? टी एम कृष्णा को। अगला, ऑल इंडिया रेडियो यानी ए I R की नई महानिदेशक कौन बनी है? मौसमी चक्रवर्ती हैं। तीरंदाजी विश्व कप 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? शंघाई चीन में। इंडियन स्टील एसोसिएशन यानी I S A के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नबील जिंदल है। ध्यान रखेंगे आप लोग। लास्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों करंट का, जून 2024 में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन यानी आईएसए का सौ सदस्य देश बन गया? तो पराग्वे। हर क्वेश्चन से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। ये करंट के क्वेश्चन थे दोस्तों जिनको हम लोगों ने एक साथ कवर किए। आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा पीडीएफ दोस्तों यहाँ पे बात होंगी। तो आरपीएफ का पूरी तरह से रेडी है दोस्तों। उसके बाद में यूपी पुलिस कांस्टेबल नया वर्जन एसएससी आल भी रेडी है। साइंस का स्पेशल पीडीएफ भी हमारे द्वारा पूरी तरह से रेडी किया गया है। चलते हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्ययंत्र से? करेक्ट आंसर का बांसुरी से। क्वेश्चन कहाँ से आ गया दोस्तों? जो हमारा टॉपिक है वादक एवं उनके वाद्ययंत्र, मोस्ट इंपॉर्टेंट सीट आपके सामने दोस्तों ए टू जेड। इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं कवर कर लिए गए।
अगर इस टॉपिक को आप दोस्तों पूरी तरह से रिवाइज रखते हैं, इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत होंगे। तो चलिए दोस्तों इस टॉपिक को हम लोग पूरी तरह से कवर करना शुरू करते हैं। इसी में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते रहते हैं और दोस्तों रिपीट होते रहते हैं। क्वेश्चन क्या हमारा, हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्य से? करेक्ट आंसर होगा बांसुरी से। अब चलिए दोस्तों इस सीट को आप लोग पूरी तरह से कवर कीजिए। एक मिनट में जब चाहे दोस्तों स्मार्ट स्ट्रेटजी के जरिए इस सीट को आप लोग रिवाइज कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों हम कभी इसमें ऑप्शन नहीं रखते, ऑप्शन से आपकी चीजें कभी कंप्लीट नहीं हो सकती, केवल कंफ्यूजन होगा आपका, सितार का तबला में चला जाएगा, सरोद का दोस्तों बांसुरी में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा पहला पॉइंट, जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खां, गुदई महाराज, सफात खान और लतीफ़ खान, पांच नाम ध्यान रखेंगे, पांचों के पारों मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि तबला वादक हैं। नेक्स्ट पंडित रविशंकर, बिलायत खां, निखिल बनर्जी, बंदे हसन और शाहिद परवेज, पांच नाम यहाँ पे ध्यान रखेंगे, पांचों के पांचों दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि सितार वादक है। नेक्स्ट हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष, रोनू मजूमदार और राजेंद्र कुलकर्णी, चार नाम यहाँ पे ध्यान रखेंगे, चारों के चारों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो कि बांसुरी वादक हैं। नेक्स्ट अमजद अली खां, अलाउद्दीन खां, अली अकबर खां और हाफिज खां, चार नाम यहाँ पे ध्यान रखेंगे जो कि सरोद वादक हैं। आगे बढ़िए, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान और दोस्तों दयाशंकर जगन्नाथ, नो दो नाम यहाँ पे ध्यान रखेंगे जो कि शहनाई वादक हैं। फिर आगे बढ़िए, गोविंद स्वामी पिल्लई और एल सुब्रमण्यम, दो नाम यहाँ पे ध्यान रखेंगे जो कि वायलिन से संबंधित हैं। फिर दोस्तों एक नाम ध्यान रखिए उस्ताद रहमान खान जो कि पखावज से संबंधित हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए दोस्तों टीबी गोपालकृष्णन जो कि मृदंग से संबंधित है। एक ही नाम ध्यान रखिए नीरू स्वामी पिल्लई जो कि नादस्वरम से संबंधित है। एक ही नाम ध्यान रखिए शिव कुमार शर्मा जो कि संतूर वादक हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए कि असद अली खां जो कि रुद्र वीणा से हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए एस बालचंद्रन जो कि वीणा से हैं। और एक ही नाम ध्यान रखिए अन्नपूर्णा देवी जो कि सुरबहार से हैं। इतना आप जब चाहें दोस्तों आप रिवाइज कर सकते हैं, इसी में से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनते रहते हैं और रिपीट होते रहते हैं। चलते हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला टॉपिक आपका क्या है दोस्तों, दिल्ली सल्तनत का शासनकाल कब से कब तक था? तो 1206 से लेकर 1526 तक। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके सामने है दोस्तों, दिल्ली सल्तनत मिडवल हिस्ट्री यानी मध्यकालीन भारत का बहुत बड़ा पार्ट, 1206 से 1526। बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे फैक्ट निकलते हैं दोस्तों। कम से कम समय में इस सीट के द्वारा दोस्तों हम लोग पूरी तरह से इसको कवर करेंगे। अगर इसको आप लोग पूरी तरह से रिवाइज रखते हैं बहुत सारे क्वेश्चन आपको एक साथ कवर रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा, दिल्ली सल्तनत का शासनकाल कब से कब तक था? तो 1206 से लेकर 1526 तक। अब ये एक एक पॉइंट आप लोग ए टू जेड कॉन्स्टेट होकर कवर करने का प्रयास करें। पहला पॉइंट है, भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में किया था। उसने सिंध एवं मुल्तान को जीत लिया था। अगला पॉइंट, महमूद गजनवी ने 1001 से 1027 ईस्वी के बीच में भारत पर 17 आक्रमण किए। इनमें 1025 ईस्वी में सोमनाथ के शिव मंदिर पर किया गया आक्रमण सबसे प्रसिद्ध था। हमारे हर सेंटेंस से कई फैक्ट निकलते हैं जो कि डायरेक्टली आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, मोहम्मद गौरी को भारत में तुर्क सत्ता का संस्थापक माना जाता है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब आगे बढ़िए आप लोग यहाँ पे देखेंगे दोस्तों अब दिल्ली सल्तनत को, तो दिल्ली सल्तनत के सिंहासन पर कुल पांच राजवंशों ने शासन किया था। इन राजवंशों का शासन कलम क्रम दोस्तों क्रम से इस प्रकार है, ध्यान देंगे क्रम वाइज पांचों लगाए गए हैं, डाकली पूछे जाते हैं दोस्तों, कूट में दिया जाता है, मिलाने के लिए दिया जाता है, शासन काल का दोस्तों समय पूछा जाता है, तो सब कुछ पूरी तरह से आप कवर रखेंगे। सबसे पहले आता है दोस्तों इसमें गुलाम वंश, जिसका शासनकाल था 1206 से लेकर 1290 तक। उसके बाद में खिलजी वंश आता है, जिसका शासनकाल था 1290 से लेकर 1320 तक। फिर आता है दोस्तों तुगलक वंश, जिसका शासनकाल था 1320 से लेकर 1414 तक। चौथा आपका आता है सैयद वंश, जिसका शासनकाल था 1414 से लेकर 1451 तक। और पांचवा था आपका दोस्तों लोधी वंश, जो कि 1451 से 1526 तक। सारा पूरी कवर रखेंगे आप लोग। अब चलिए इतने से दोस्तों जितने भी क्वेश्चंस निकलते हैं आपके एग्जाम्स के लिए, उनको आप लोग पूरी तरह से कवर कीजिए। पहला क्वेश्चन है, गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे? तो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। नेक्स्ट, गुलाम वंश के किस शासक को लाख वक्स के नाम से जाना जाता है? तो भी कुतुबुद्दीन ऐबक ही है। नेक्स्ट, कुतुब मीनार की नींव किसने डाली थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही। और अगला क्वेश्चन है यहाँ से, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान की मृत्यु चौगान या पोलो खेलते हुए हुई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की ही। वह कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये पांच क्वेश्चन आपके कुतुबुद्दीन ऐबक से बनते हैं। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है, तुर्काने चहलगानी दल का गठन किसने किया था? इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने इक्तादारी प्रथा चलवाई थी? तो इल्तुतमिश ने। अगला, कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को किसने पूरा करवाया था? इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? तो फारसी थी। वह किताबुल हिंद की रचना किसने की थी? तो अलबरूनी ने। अगला क्वेश्चन, आगरा नगर की स्थापना किसने की थी दोस्तों? किसके द्वारा की गई थी? तो सिकंदर लोधी के द्वारा। और भारत के प्रथम महिला मुस्लिम शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान, आप लोग जानते होंगे। और रजिया सुल्तान ने कब से कब तक शासन किया था? तो 1236 से लेकर 1240। ए टू जेड सारे फैक्ट आपको दिए जा रहे हैं, जहां जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट, लौह एवं रक्त की नीति किसने अपनाई थी? बलबन ने। नेक्स्ट, बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने अपनाई थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। आगे बढ़ेंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपका, देखेंगे। अगला क्वेश्चन रखा गया है तुगलक वंश। क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? तो गयासुद्दीन तुगलक थे। नेक्स्ट, यात्री इब्न बतूता किस देश का निवासी था? मोरक्को का था। नेक्स्ट, किताबुल रेहला नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? इब्न बतूता ने। अलाई दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। और तुगलक नामा की रचना किसने की थी दोस्तों? तो अमीर खुसरो ने। इतना यहाँ से आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर रखने ताकि कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपसे मिस ना हो। पीडीएफ के बारे में बात हो चुकी है दोस्तों, एसएससी एमटीएस हवलदार का पूरी तरह से रेडी है, यूपी कांस्टेबल एग्जाम का भी रेडी है, रेलवे एग्जाम्स का भी, और साइंस का स्पेशल पीडीएफ हमारे द्वारा रेडी किया गया है। बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर का देहरादून में। ये भी आपका सुपर टॉपिक है दोस्तों, डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं, आप लोग जानते हैं। टॉपिक का नाम है भारत के प्रमुख शोध संस्थान। सब कुछ पूरी तरह से सीट में कवर कर लिया गया, जितने इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इसी में से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनते रहते हैं और रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों इस टॉपिक को हम लोग पूरी तरह से कवर करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा देहरादून में। अभी एक एक क्वेश्चन दोस्तों आप लोग कॉन्सेप्ट कॉन्सेंट्रेट होकर देखेंगे। एक तरफ शोध संस्थान के नाम है, दूसरी तरफ स्थिति, यानी हमें लोकेशन बताने होते हैं कि कौन सा शोध संस्थान कहाँ पे स्थित है। सबसे पहले दोस्तों भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान जो कि नई दिल्ली में स्थित है। फिर है केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जो कि कटक में स्थित है। फिर है भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान जो कि लखनऊ में स्थित है। कहाँ पे? लखनऊ में। सब कुछ पूरी तरह से आप कवर रखेंगे। अगला है दोस्तों आपका केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान जो कि शिमला में है। फिर है केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान जो कि राजमुंदरी में है। फिर है दोस्तों केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान जो कि देहरादून में है। फिर है दोस्तों भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान जो कि कानपुर में है। अगला आपका भारतीय लाख अनुसंधान संस्थान जो कि रांची में है। नेक्स्ट है दोस्तों राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान जो कि करनाल में है। अगला केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जो कि जलगोडा में है। फिर दोस्तों केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान जो कि चेन्नई में है और केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान दोस्तों धनबाद में है। जितने फैक्ट हमारे द्वारा दिए जा रहे हैं पूरी तरह से आप कवर रखेंगे। आगे बढ़िएगा, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान दोस्तों लखनऊ में है। नेक्स्ट भारतीय सर्वेक्षण विभाग देहरादून में है। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर में है। भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग कोलकाता में है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्राम्बे में है। और राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ पे? पणजी में है। ए टू जेड कोई भी फैक्ट यहाँ पे मिस नहीं किया जाता हमारे द्वारा। आगे बढ़िएगा, थोड़े से और हैं। अगला टॉपिक देखेंगे क्या है, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान जो कि देहरादून में है। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान आपका रुड़की में है। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है और भारतीय खगोल संस्थान दोस्तों बंगलुरु में है। इतना आप लोग यहाँ से पूरी तरह से कवर रखेंगे ताकि कोई भी क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से मिस ना हो। चलेगा अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक आपका क्या दोस्तों, क्वेश्चन रखा गया है हर्षचरित नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो बाणभट्ट हैं। क्वेश्चन कहाँ से गया दोस्तों? जो हमारी प्राचीन पुस्तकें हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन बताते हैं दोस्तों, आप जानते हैं आपका सुपर टॉपिक है, जितने इंपॉर्टेंट हो सकते हैं ए टू जेड पूरी तरह से कवर कर लेंगे, आप इसको अच्छे से रिवाइज रखें। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा हर्षचरित नामक पुस्तक के लेखक कौन है? बाणभट्ट हैं। अब टॉपिक हमारा महत्वपूर्ण प्राचीन पुस्तकें एवं उनके लेखक। एक तरफ महत्वपूर्ण पुस्तकों के नाम है, दूसरी तरफ लेखक के नाम है। सबसे पहले पृथ्वीराज रासो, इसके लेखक कौन है? चंद वरदाई हैं। फिर गीतांजलि, गार्डनर, पोस्ट ऑफिस और गोरा, चार पुस्तक का नाम एक साथ दे दिया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है चारों, जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई हैं। फिर दोस्तों देखेंगे 49 डेज, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? अमृता प्रीतम के द्वारा लिखी गई। सब कुछ पूरी तरह से आपको रिवाइज रखने हैं। आगे बढ़िएगा, अगला क्या दोस्तों, ट्रेन टू पाकिस्तान, जिसके लेखक खुशवंत सिंह हैं। रंगभूमि के लेखक प्रेमचंद हैं। पल्लव के लेखक सुमित्रानंदन पंत हैं। कुरुक्षेत्र और उर्वशी दो एक साथ दिया देगा दोस्तों, लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर हैं। अनहैप्पी इंडिया के लेखक दोस्तों लाला लाजपत राय हैं। भारत भारती के लेखक मैथिली शरण गुप्त हैं। कागज ते कैनवास के लेखक अमृता प्रीतम। पंचतंत्र के लेखक Vishnu Sharma. The company of women के लेखक खुशवंत सिंह है। ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है दोस्तों आपका प्रेम वाटिका मोस्ट इंपॉर्टेंट, लेखक कौन है दोस्तों? रसखान है। नेचुरल हिस्ट्री के लेखक पिलनी है। बुद्ध चरितम के लेखक सुघोष हैं। कादम्बरी के लेखक बाणभट्ट हैं। अमरकोश के लेखक अमर सिंह हैं। शाहनामा के लेखक फिरदौसी हैं। सूर सागर, सूर सारावली और साहित्य लहरी तीनों पुस्तकों के लेखक दोस्तों सूरदास हैं। जितने इंपॉर्टेंट है, जहां जहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं, सब कुछ हमारे द्वारा पूरी तरह से कवर करवाया गया है। हुमायूं नामा के लेखक गुलबदन बेगम। लाइफ डिवाइन के लेखक कौन है दोस्तों? अरविंद घोष हैं। अनामिका के लेखक सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। यामा के लेखक महादेव वर्मा हैं। एन एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक वी एस नायपाल हैं। हिंदू दोस्तों व्यू ऑफ लाइफ लेखक कौन है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। राजतरंगिणी के लेखक कल्हण हैं। कुमार संभवम, अभिज्ञान शाकुंतलम और मेघदूत लेखक कौन है? कालिदास हैं। कौन है? कालिदास हैं। सब कुछ पूरी तरह से आप प्रिपेयर रखेंगे। आगे बढ़िएगा। अगला क्या है दोस्तों आपका? मालती माधव लेखक कौन है? भवभूति हैं। किताबुल हिंद के लेखक अलबरूनी हैं। दादा कामरेड के लेखक यशपाल हैं। चिदम्बरा के लेखक सुमित्रानंदन पंत हैं। The dark room, my days और मालगुडी डेज तीन पुस्तक के नाम दिए गए हैं, तीनों के आर के नारायण हैं। चंद्रकांता के लेखक देवकी नंदन खत्री हैं। कामसूत्र के लेखक वात्स्यायन हैं। हितोपदेश के लेखक दोस्तों नारायण पंडित हैं। कौन है? नारायण पंडित हैं। आगे बढ़िएगा, सब कुछ पूरी तरह से कवर है ए टू जेड। अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य कौटिल्य है, इनका एक और नाम है विष्णुगुप्त। कामायनी के लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि हैं। अंगिका के लेखक दोस्तों मेगास्थनीज हैं। गीत गोविंद के लेखक जयदेव हैं। पद्मावत के लेखक मलिक मोहम्मद जायसी हैं। आइन अकबरी और अकबरनामा के लेखक दोस्तों अबुल फजल हैं। बीजक के लेखक कबीरदास हैं। कौन है? कबीरदास हैं। आगे बढ़िएगा, और क्या क्या है दोस्तों थोड़ा सा। अगला है आपका गोदान और कर्मभूमि, एक साथ ध्यान रखेंगे, प्रेमचंद हैं। इंटरनल इंडिया के इंदिरा गांधी हैं दोस्तों। कुली के लेखक मुल्कराज आनंद हैं। मृच्छकटिकम के शूद्रक हैं। इतना आप लोगों को यहाँ से कवर रखने हैं। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर है। चलते हैं हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन क्या हमारा, नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा कॉपर सल्फेट। जनरल साइंस से क्वेश्चन है दोस्तों, आपका सुपर टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है, एवरग्रीन टॉपिक है। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा कॉपर सल्फेट। क्वेश्चन कहाँ से आ चुका है दोस्तों? जनरल साइंस आ गया, जो हमारे रासायनिक नाम से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट सीट आपके सामने लगी हुई दोस्तों, ए टू जेड सारे फैक्ट कवर किए गए। इसी में से आपके एग्जाम में कंटिन्यू क्वेश्चन बनते रहते हैं और रिपीट होते रहते हैं। तो इस सीट को आप लोग पूरी तरह से रिवाइज रखेंगे ताकि इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं ना क्वेश्चन आपसे मिस हो और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत हो। यहाँ पे रासायनिक सूत्र भी मेंशन किया गया है दोस्तों, ताकि किसी भी ट्रेंड से क्वेश्चन आए आपके क्वेश्चन एग्जाम में मिस ना हो। तो चलिए इस टॉपिक को हम लोग पूरी तरह से कवर करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा कॉपर सल्फेट। अब देखिएगा, पहले व्यापारिक नाम, फिर रासायनिक नाम और फिर रासायनिक सूत्र। सबसे पहले दोस्तों साधारण नमक। <clears throat> जिसका रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड होता है। इसका रासायनिक सूत्र दोस्तों NaCl होता है। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। इसका रासायनिक सूत्र होता है NaHCO3। Next, धावन सोडा का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट सोडियम कार्बोनेट होता है और इसका रासायनिक सूत्र Na2CO3 होता है। कास्टिक सोडा, इसकी बात की जाए तो इसका रासायनिक नाम सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है और इसका रासायनिक सूत्र NaOH होता है। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे ताकि किसी भी टॉपिक से दोस्तों आपके क्वेश्चन एग्जाम में मिस ना हो। नेक्स्ट, सुहागा का रासायनिक नाम दोस्तों बोरेक्स होता है। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है Na2B4O7.10H2O होता है। फिटकरी का दोस्तों रासायनिक नाम होता है पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है K2SO4.Al2SO4 whole three into twenty four H two O. विरंजक चूर्ण की बात की जाए, इसका रासायनिक नाम ब्लीचिंग पाउडर होता है। इसका रासायनिक सूत्र CaOCl और पॉइंट Cl होता है। चूने का पानी का रासायनिक नाम दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है सी ए ब्रैकेट में आपका ओ एस और टू होता है। जिप्सम का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट और इसका रासायनिक सूत्र सी ए सी ओ फोर उसके बाद में टू एच टू ओ होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस मोस्ट में आपका रहता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट इसका रासायनिक नाम है और रासायनिक सूत्र होता है C A S O four point one upon two H two O. चूना पत्थर का रासायनिक नाम दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट होता है, रासायनिक सूत्र सी ए सी ओ थ्री होता है। और संगमरमर की बात की जो दोस्तों तो इसका रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट होता है, उसका रासायनिक सूत्र सी ए सी ओ थ्री होता है। सब कुछ पूरी तरह से आप कवर रखेंगे। अगले साइंस के टॉपिक्स को भी हम लोग यहीं पे कवर करने वाले हैं। अगला क्या है दोस्तों आपका फैक्ट, शुष्क बर्फ, जिसका रासायनिक नाम क्या होता है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, रासायनिक सूत्र सी ओ टू। ब्लैक जिंक का दोस्तों रासायनिक नाम जिंक सल्फाइड होता है, उसका रासायनिक जो सूत्र होता है जेड एन एस होता है। भारी जल का रासायनिक नाम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है, रासायनिक सूत्र डी टू ओ होता है। एल्कोहल का रासायनिक नाम इथाइल अल्कोहल होता है, रासायनिक सूत्र C two H five O H होता है। यूरिया का रासायनिक नाम कार्बामाइड होता है, उसका जो रासायनिक सूत्र होता है N H two C O N H two होता है। नीला थोथा का रासायनिक नाम दोस्तों कॉपर सल्फेट, जो हमारा क्वेश्चन था सी यू एस ओ फोर, इसका रासायनिक सूत्र होता है। और फिनाइल का दोस्तों रासायनिक नाम हाइड्रो हाइड्रोक्सीबेंजीन होता है, जिसका रासायनिक सूत्र होता है C six H five O six. इतना आप लोगों को यहाँ से पूरी तरह से कवर रखने, किसी भी तरह से दोस्तों रासायनिक सूत्र भी आप लोग कवर करने का प्रयास करें, क्वेश्चन बन जाते हैं। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर है। चलते हैं हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला टॉपिक आपका क्या है दोस्तों, क्वेश्चन रखा गया है न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा जेम्स चैडविक ने। कई दोस्तों सीटें यहाँ से आपके पीडीएफ में भी लगाएगी, आपके फिजिक्स रिलेटेड, केमिस्ट्री से रिलेटेड, बायो से रिलेटेड। तो यहाँ पे दोस्तों जो महत्वपूर्ण दोस्तों न्यूट्रॉन प्रोटॉन आप जानते हैं केमिस्ट्री का आपका टॉपिक है, इस रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण खोज आविष्कारक हो सकते हैं पूरी तरह से कवर कर लेंगे। इस सीट में सब कुछ आप पूरी तरह से रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा जेम्स चैडविक ने। आप चलिए पूरी तरह से इसको कवर कीजिए, पहले खोज के नाम, फिर आविष्कारक, फिर खोज, फिर आविष्कारक। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी, न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी, परमाणु क्रमांक की खोज मोजले ने की थी, सापेक्षिकता का सिद्धांत दोस्तों आइंस्टीन ने की थी। सब कुछ ए टू जेड आप लोगों को कवर रखनी है, हंड्रेड परसेंट हमारे द्वारा दोस्तों आप लोगों के लिए काम किया जाता है। चार्ल्स का नियम का दोस्तों सिद्धांत की खोज चार्ल्स ने की थी, आधुनिक आवर्त सारणी की खोज मोजले ने की थी, क्वांटम सिद्धांत की खोज मैक्स प्लांक ने की थी, तरंग यांत्रिकी सिद्धांत की खोज डी ब्रागली ने की थी, कृत्रिम रेडियो सक्रियता की खोज जूलियट ने की थी। विद्युत अपघटन का नियम दोस्तों फेराडे ने की थी। सहसंयोजकता की खोज लुइस ने की थी। परमाणु सिद्धांत की खोज जॉन डाल्टन ने की थी। रेडियो सक्रियता की खोज हेनरी बेकरल ने की थी। समस्थानिक के नियम की दोस्तों खोज साडी ने की थी। हीलियम की खोज लाकियर ने की थी। ऑक्सीजन की खोज प्रिस्टेलियम सीले ने की थी। सोडियम की खोज डेवी ने की थी। पोटेशियम की खोज डेवी ने की थी। फिर रेडियम की खोज क्यूरी दंपति ने की थी। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन सब कुछ पूरी तरह से आपको बता दिया गया है। आगे बढ़िएगा, नाभिक की खोज दोस्तों रदरफोर्ड ने की थी। प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज गोल्डस्टीन ने की थी। वैद्युत संयोजकता की खोज कासल ने की थी। नाइट्रोजन की खोज दोस्तों अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने की थी। आर्गन की खोज किसने की थी? रैमजे और रेले ने। मैग्नीशियम की खोज डेवी ने की थी। कैल्शियम की खोज भी डेवी ने की थी। बॉयल का नियम की खोज रॉबर्ट बॉयल ने की थी। आंशिक दाब का नियम की खोज डाल्टन ने की थी। और साड़ी की खोज मेंडलीफ ने की थी। इलेक्ट्रॉन आवेश की खोज मिलिकन ने की थी। एक्स किरणों की खोज रॉन्टजन ने की थी। हजारों बार पूछा गया है। थोरियम की खोज बार्जलियस ने की थी। गुणित अनुपात का नियम दोस्तों इसकी खोज डाल्टन ने की थी। समस्थानिक की खोज साडी ने की थी। भारी जल की खोज मूरे ने की थी। ए टू जेड आप लोग कवर रखेंगे। लास्ट यहाँ से क्या चलेंगे अगले टॉपिक्स की ओर। अपवर्जन सिद्धांत की खोज पावले ने की थी और बॉयल का नियम की खोज रॉबर्ट बॉयल ने की थी। ध्यान रखेंगे। पीडीएफ के दोस्तों सब्सक्राइब करें आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अगला टॉपिक हमारा क्या है? अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, बिहार राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना? करेक्ट आंसर होगा 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। क्वेश्चन कहाँ से आ चुका है दोस्तों? Bihar special का जो हमारा करंट का पोर्शन है, मोस्ट ऑन क्वेश्चन इसमें लगा दिए गए हैं दोस्तों। आप लोग हंड्रेड परसेंट इसको रिवाइव रखेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम में बन रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या था हमारा? बिहार राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है? करेक्ट आंसर होगा ग्यारह सौ छह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब एक एक क्वेश्चन आप लोग कॉन्सेंट्रेट होकर देखिए। पहला है, बिहार राज्य का 2024 से 25 का कुल बजट कितने का पेश किया गया? तो दो लाख अठहत्तर हजार सात सौ छब्बीस करोड़ रुपए का पेश किया गया, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, 2024 से 25 के लिए बिहार का सकल राज्य घरेलू उत्पाद में पिछले वर्ष की तुलना में कितनी वृद्धि का अनुमान है? तो 13.5 परसेंट की। नेक्स्ट, 2024 से 25 के लिए बिहार राज्य का राजकोषीय घाटा यानी कि जीएसडीपी का कितना प्रतिशत लक्षित है? तो तीन परसेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, 2024 से 25 में बिहार राज्य का राज राजस्व अधिशेष यानी सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत होने का अनुमान है? तो 0.1 परसेंट हुआ। 2024 से 25 में बिहार राज्य का सर्व प्राथमिक घाटा यानी सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत होने का अनुमान है? तो 0.9 परसेंट। सब कुछ पूरी तरह से आप प्रिपेयर रखेंगे। इसको हम लोग हम यहाँ पे दोस्तों आपको पूरी तरह से रिवाइज भी करवा दे रहे हैं। नेक्स्ट, 2023 से 24 में संशोधित अनुमान के अनुसार बिहार राज्य का राजस्व घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत होने का अनुमान है? तो 4.1 परसेंट। नेक्स्ट, 2022 से 23 में बिहार राज्य का सकल घरेलू उत्पाद यानी स्थिर कीमतों पर कितने प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? तो दस दशमलव छह प्रतिशत। पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट होकर इसको सॉल्व करेंगे ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। नेक्स्ट, बिहार राज्य ने बजट 2024 से 25 में शिक्षा पर अपने बजट का कितना प्रतिशत आवंटित किया है? तो सबसे ज्यादा इसी पर किया गया, किस पर? शिक्षा पर, कितना? 21.4 परसेंट। नेक्स्ट, बिहार ने बजट दो से 25 में स्वास्थ्य पर अपने बजट का कितना प्रतिशत आवंटित किया है? तो 5.7 परसेंट। नेक्स्ट, बिहार ने बजट 2024 से 25 में ग्रामीण विकास पर अपने व्यय का कितना प्रतिशत आवंटित किया है? तो 10.6 परसेंट। व बिहार ने बजट 2024 से 25 में पुलिस पर अपने व्यय का कितना प्रतिशत आवंटित किया है? तो 5.3 परसेंट। ये सुपर है दोस्तों, डायरेक्टली पूछा था शिक्षा पर कितना है, स्वास्थ्य पर कितना है। आगे आगे है आपका बिहार ने बजट 2024 से 25 में कृषि पर ध्यान दीजिएगा, अपने बजट का कितना प्रतिशत व्यय आवंटित किया तो 3.1 परसेंट। और बिहार राज्य 2024 से 25 के लिए कुल राजस्व प्राप्तियां कितनी होने का अनुमान है? तो दो लाख छिहत्तर हजार सात सौ अट्ठानबे करोड़ रुपए, ध्यान रखेंगे। चलिएगा अगले क्वेश्चन की ओर। अब यहाँ से वन लाइनर आप लोग एक साथ सॉल्व कीजिए। पहला क्वेश्चन क्या है? बिहार राज्य का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा? तो पश्चिमी चंपारण। बिहार राज्य का न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला तो शिवहर है, मिसप्रिंट हो गया, ध्यान रखेंगे। बिहार राज्य का सबसे अधिक वन प्रतिशत वाला जिला तो कैमूर है। तीनों क्लियर रखेंगे ताकि कंफ्यूजन ना हो। अगला है बिहार राज्य का सबसे कम वन प्रतिशत वाला जिला तो शेखपुरा है। और बिहार राज्य के लोक नृत्य कौन कौन से हैं? तो कटघोड़ावा है, छऊ है, लौंडा है, धुबिया, झिझिया, कर्मा आप जानते होंगे। नेक्स्ट, बिहार राज्य की कुल साक्षरता दर तो 61.80 परसेंट। नेक्स्ट, बिहार राज्य की पुरुष साक्षरता दर की बात की जाए तो 71.20 परसेंट और बिहार राज्य की महिला साक्षरता दर की बात की जाए तो 51.5 परसेंट। बिहार राज्य की ग्रामीण साक्षरता दर दोस्तों 43.9 परसेंट है और बिहार राज्य की शहरी साक्षरता दर 56.1 परसेंट है। आगे बढ़िएगा, बिहार राज्य का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला रोहतास है और बिहार राज्य का सबसे कम साक्षरता वाला जिला पूर्णिया है। बिहार राज्य का लिंगानुपात कितना है? तो 1000 पुरुषों पर स्त्री की संख्या कितनी है? 918, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या लगा है? बिहार राज्य का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा? तो गोपालगंज है, कितना है लिंगानुपात? 1021। और बिहार राज्य का न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला तो मुंगेर है, कितना है दोस्तों? 876। बिहार राज्य का सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो किशनगंज है, कितना है? 971। और बिहार राज्य का न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला जिला तो वैशाली, कितना है? 904। नेक्स्ट, बिहार राज्य का सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला आप जानते हैं पटना है और बिहार राज्य का न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला जिला दोस्तों शिवहर है, ध्यान रखेंगे। और चलिए अभी एक और क्वेश्चन है दोस्तों हमारे बिहार करंट के क्या क्या है। बिहार राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना? तो 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, बिहार राज्य का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? शिवहर है। नेक्स्ट, बिहार राज्य का न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला कैमूर है। नेक्स्ट, चंद्रभरी संग्रहालय बिहार के किस जिले में है दोस्तों? दरभंगा। और बिहार कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? तो विंध्यवासिनी देवी को। नेक्स्ट, अनुपम झील बिहार के किस जिले में स्थित है? कैमूर। बिहार का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना? तो 2.86 परसेंट। नेक्स्ट, बिहार का ग्रैंड ट्रंक रोड किस राष्ट्रीय राजमार्ग के नाम से जाना जाता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो। नेक्स्ट, बिहार में कहा कि मानसून से वर्षा होती है? तो बंगाल की खाड़ी से। और बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? नौ हैं। और बिहार में कुल जनसंख्या का कितना भाग कार्यशील है? तो एक बटा तीन, ध्यान रखेंगे आप लोग। पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप नंबर है। चलते हैं अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या है दोस्तों? एनीमिया रोग किससे अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन है, एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? करेक्ट आंसर होगा आयरन की कमी से। मोस्ट इंपॉर्टेंट बायो से सीट आपके सामने दोस्तों, बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से आपके क्लियर हो रहे हैं एग्जाम्स के लिए, पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट होकर इनको सॉल्व करें आप लोग। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या हमारा, एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? आयरन की कमी से। एक एक क्वेश्चन आप लोग कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करेंगे। पहला है, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? मूंगफली से। नेक्स्ट, रेड राट, क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, रेड राट रोग किस फसल से संबंधित है? गन्ना से। अगला है, अंगूर लता किस फसल की प्रजाति है? टमाटर की। कुफरी चमत्कार किस फसल की प्रमुख प्रजाति है? तो आलू की। आगे बढ़िएगा, भारत में सबसे ज्यादा उत्पादन किस फसल का होता है? तो धान का। और भारत में धान की सबसे अधिक खेती किस राज्य में होती है? पश्चिम बंगाल में। अगला है, गन्ना में लाल सड़न रोग किसके कारण होता है? फफूंदी के। और हाइड्रोपोनिक्स क्या है दोस्तों? तो बिना मृदा के पौधों की खेती है। सब कुछ पूरी तरह से आपको कवर रखने हैं। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या लगा है, फूल गोभी यानी कि कॉलीफ्लावर का कौन सा भाग खाया जाता है? पुष्पक्रम, ध्यान रखेंगे। ट्रक फार्मिंग क्या दोस्तों? तो व्यापारिक स्तर पर सब्जियों की खेती है। पकने पर टमाटर का रंग किसकी उपस्थिति के कारण लाल हो जाता है? लाइकोपिन के। नेक्स्ट, नारियल का खाने योग्य भाग होता है भ्रूणपोष है। लीची का फल का दोस्तों खाने योग्य जो भाग होता है वो एरिल है। नेक्स्ट, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? गूदेदार पुष्पासन। पौधे के किस भाग में से काफी प्राप्त होती है? बीजों से। कुनैन प्राप्त होता है सिनकोना की छाल से। सब कुछ पूरी तरह से आप कवर रखेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन आपके बायो से कवर हो रहे हैं। आगे बढ़िएगा, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त होती है? छाल से। तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है चीड़ से। अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? फूल से। पौधे में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? पत्तियों में। प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? डार्विन ने। वंशागत के नियमों का अध्ययन के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? वानुवंशिकी। व जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? डेमोग्राफी। नेक्स्ट, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? चार्ल्स डार्विन के द्वारा। रेबीज के टीके की खोज लुई पाश्चर ने की थी। और नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने। अगला है, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तंत्रिका कोशिका। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वाटसन तथा क्रिक ने। और जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो लैमार्क ने समझाया था, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन यहाँ से क्या है दोस्तों आपका, उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन के सिद्धांत के जन्मदाता है डीवरीज, पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है आपका परुआल दोस्तों यानी कि कोरल्स क्या है? तो एक समुद्री जीव है, आप लोग पढ़े होंगे। रेशम के कीड़े के पालने को क्या कहते हैं? सेरिकल्चर। पित्त यानी बाइल कहाँ पर जमा होता है? पित्ताशय में। पेसमेकर का संबंध किससे? हृदय से। पेसमेकर का कार्य क्या है? दिल की धड़कन प्रारंभ करना। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? किडनी में होता है। रक्त का दोस्तों, रक्त में जो लाल रंग किसके कारण होता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण। नेक्स्ट, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन करना या ऑक्सीजन ले जाना। नेक्स्ट, मानव शरीर में लाल रक्त कण कहाँ का निर्माण कहाँ होता है? तो अस्थिमज्जा में। और सफेद रक्त कण यानी डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य है तो दोस्तों रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। नेक्स्ट, कौन सा रक्त वर्ग सर्वग्राही आप लोग जानते होंगे ए बी है, और कौन सा रक्त वर्ग सर्वदाता है तो ओ है, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़िएगा, यहाँ से अगला क्वेश्चन आपका क्या है, सेरेब्रम किससे संबंधित है? मस्तिष्क से। और एलिजा जो परीक्षण है किस रोग की पहचान के लिए की जाती है? तो एड्स की, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या है, क्वेश्चन रखा गया दोस्तों, जीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जोहानसन ने। आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तना है। हाइड्रोफोबिया रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? वह क्या इसका विषाणु है। डायनासोर थे मेसोजोइक सरीसृप। एनीमिया रोग किसकी कमी से? आयरन की कमी से होता है। वायु प्रदूषण में सर्वाधिक हानिकारक जो गैस है वो कार्बन मोनोऑक्साइड है। और पीलिया रोग से में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत है, ध्यान रखेंगे। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के हमारे टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.